पास में जाकर कितना भी सच जाने की कुशिश करें पर जिस आदमी के साथ वो चीज़े हुई थी वो ही सच बता सकता है हेलो फ्रेंड्स आज के हमारे मुवी नैटली ये 2010 की एक मिस्ट्री रोमेंस मुवी है ये इसी थीम पर बेस्ट है एक सकल्प्टर और इसका स्टुडेंट ये 10 साल बाद मिलते है 10 साल पहले की एक लड़की को लेकर है मिस्ट्री है तो इसे अंतक जोरू देखेगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कह दीजे इसे चानल को बहुत सपोर्ट मिलता है बिना ख़िदरी के एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा मेन कैरेक्टर जिसका नाम है जून हुग एक स्कल्प्चर आर्टिस्ट है आज उसका एक्जिबिशन था तो सारे स्कल्प्चर बिख गए उसने सिर्फ एक स्कल्प्चर को सेल नहीं किया इसका नाम है नैटली यूँकि Natalie उसके लिए बहुत important है June Hugh की एक colleague है जिसका नाम हुरिम हुरिम उसके पास आती है उसके कहती है कि आपका एक student है जो आपसे मिलना चाहता है क्या मैं उससे मना करतू June Hugh कहती है कि उससे आने दो थोड़ी दिर में जब हुरिम घर जा रही थी तो इस student को notice करती है इसका नाम है Minwoo वो Minwoo से पुछती है तुम यहाँ आये क्यों हो मिन्यो कहता है मुझे Natalie बाई करनी है यह उसके कहती है कि वो sell नहीं करेंगे वैसे वे तुम क्यों बाई करना चाहते हो मिन्यो कहता है कि Natalie को लेकर मेरा एक secret है जो उसे नहीं बताएगा जुन हुग Natalie को देखकर गुसा था उसे तोड़ने की कोशिश करता है पर कर नहीं पाता क्योंकि उसका best piece of art यह है थोड़ी दिर में Minjun हुग के पास पहुचा वो लेट हो चुका था जुन हुग कहते है exhibition खतम हो चुका है जुन हुग मुझे आपके काम की बारे में लिखना है जुन हुग इसमें थोड़ा भी इंट्रस्टेड नहीं होता तो मिनु कहता है कि मैं आपके क्लास में था मुझे Natalie की बारे में जानना है मिनु नैटली के sculpture को देखता है जुन हुग मिनु कहता है तुम लोग के आर्ट पर क्रिटिक करते हो उनसे कमेंट लेते हो यानि कि कुछ controversial बन जाए ये किस तरह का job है मिनु कहता है कि मैं आपके आर्ट को appreciate करता हो इसी वज़े से उसकी कुई value है जुन हुग कहता है तुम आर्टिस की value पता नहीं है मिनु कहता है जिस तरीके से मैं आर्टिस की value नहीं करता उसी तरीके से आप woman की value नहीं करते है ये सुनकर जुन हुग surprise था वो पुछता है क्या तुम होरिम के बारे में बात करे हो उसे मेरा आर्ट पसंद नहीं आता क्योंकि वो मेरे प्यार में है वो मुझे पार नहीं सकते वो मेरे work के बारे में review दिया करते थी वो और भी ज़्यादा interested हो गई हम दोनों में relationship उई उसने मुझे पात तो लिया पर वो frustrated हो चुकी थी उसे पता था कि मैं हमेशा के लिए किसी और से ही प्यार करता रहूंगा मैं पूरी तरीके से उसका नहीं हो पाऊंगा इसलिए सारा frustration वो मेरे काम पर निकालती है उसने मिनू से कहा तुम्हारी शादी हो चुकी होकी अपनी वाइफ से तुम शायद बहुत प्यार करते हो इसी वज़े से तुम इन सब बातों के बारे में पता नहीं तुम बहुत ही serious लगते हो तो शायद कभी तुमने अपनी वाइफ पर cheat भी नहीं किया मिनू कहता है सारे आदमें तुम्हारी तरह नहीं होते कुछ कपल एक दूसरे के साथ ही खुश होते है जुनो कहता है कि अगर ऐसा है तो इस कंट्री में टिंबल से जादा मोटिल्स क्यों है वो एक हाउस वाइफ के बारें बताता है कहता है उसका आजबन 11 बज़े चला जाता था तो मुझे कॉल करती थी ऐसे ही बहुत सारी हाउस वाइफ का अफेर चलता है तुम्हें क्या बता शायद तुम्हारी वाइफ का भी अफेर चल रहा होगा इस पर मिनू को गुस्सा आ गया था पर उसने कंट्रोल कर लिया मिनू बुशता है अपने 10 साल पहले कहा था क्या आप कोई भी स्कल्चर क्रियेट नहीं करेंगे इसके बाद क्या हुआ जुनू क जूट कहता है जुनू कहता है कि मैं एक आर्टिस्ट हू मेरा मन हमेशा बदलता रहता है पर एब बाद जूट थी इसके बारे में हमें आगे पता चलेगा मेनू ने कहा हर एक आर्ट की प्राइज होती है उसने अलग-अलग स्कल्चर की प्राइज बताई उसने कहा कि मैं बाई करना चाहता हू वो प्राइज के बारे में ज़्यादा सोचता नहीं जुनू कहता है नैटली मेरे लिए बहुत स्पेशल है इसे में कोई भी प्राइज नहीं दे सकता जुनू क समझ गया मेनू सिर्फ रिवे में इंट्रेस्टेड नहीं है उसके यहाँ आने का रीजन कुछ अलग है मेनू ने फिर से पूछा नैटली कोन है यसा बात ही हुरिम सुन रही थी के पास आई और कहा में नैटली हूँ जुनू कहता है तुम कभी भी नैटली नहीं बन सकती इसे हुरिम को बहुत ही हर्ड में सुस हुआ वो इसे नीचे गिरा देती है पर मेनू भागती हो जाता है वो इसे बचा लेता है अब जुन हुन दस साल पहले की बात बताना स्टार्ट करता है गहता है मुझे वर्ल्ड का सबसे ब्यूटिफुल स्कप्चर बनाना था इसके लिए मैंने बहुत राइक किया हुरिम भी उसकी मॉडल बनी पर सब कुछ उसे एमिटिशन लगता था किसी में भी वो बात नहीं थी उसने महीनों लगा दिये पर फिर भी वो को स्टार्ट नहीं कर पाया उन देनों जुन हुक ये उनिवर्सिटी में पढ़ाय करता था कॉलिज में डांस प्रैक्टिस चल रही थे उसी वक्त उसने फर्स टाइम मिरान को देखा वो उसे बहुत ब्यूटिफुल लगी बाद में मिरान जुन हुक के ही क्लास में आई मिरान को देखकर जुन हुक इंस्पायर्ट हुआ वो मिरान की ब्यूटी पूरी तरीकी से स्कल्प्चर में उतारना जाता था इसके बाद सेमिस्टर का एंड आ चुका था अपने बुक पर आटोग्राफ लेने के लिए मिरान जुन हुक के पास आई जुन हुक कहता है कि मैं इस पर क्या लिखू वो गहती है तुम मुझे चाहिए हो मैं चाहती हूँ कि आप मेरा स्कल्प्चर बनाओ मेनु कहता है कि आप जूट बोल रहे हो मिरान ऐसा कभी भी नहीं करेगी इस बात को इग्नोर करकर जुन हुक आगे बढ़ता है जुन हुक फिर मिरान को अपने स्टूडियो में लेकर गया उसकी ब्यूटी सही तरीके से दिख पाए इसी पोजिशन उसे दी इन सब शीजों में एक दुसरे के पास आ गए थे दोनें इंटिमेट हो गए जुन हुक कहता है हमारा प्यार टाइम के साथ स्ट्रॉंग होता गया वो मुझे बहुत एकसाइट कर दी थे मैं बार बार दिन रात उसे प्यार कर सकता था मैं मर भी जाता फिर भी उससे ही प्यार करता मिनू फिर से उसे इंटरप्ट कर देता है कहता है कुछ भी जूट मत बोलो अगर तुम उससे इतना प्यार करते थे तुस्से शादी क्यों नहीं की जिस मिरान को मैं जानता हूँ वो बहुत ही अलग थी वो प्यूर थी, मिस्टिकल थी जैसे किसी पोरानी कथा से आई हो वो माना एक ब्यूटिफल पेंटिंग से खुद चल कर बाहर आई हो मिनू ने नोटिस किया था जब भी जुन हुग मिरान के पास होता था तो अनकमफडेबल हो जाती थी एक दिन मिनू ने मिरान को अप्रोच किया उसे कहा कि तुम्हारी बहुत अच्छी से पेंटिंग मना सकता हो क्या तुम मेरी मॉडल बनोगी मिरान को भी अच्छा लगा था पर तभी जुन हुग इनकी बीच में आ गया मिनू को लगता है जुन हुग ने मिरान से कहा था मुझे तुम चाहिए हो वो फिर मिरान को जबर्दस्ते उसके स्टूडियो में लेकर गया अपने आर्ट के नाम पर उसे जबर्दस्ती की प्रेजर में जुन हुग मिभू से कहता है तुम तुमारी मेमरी को डिस्टॉर्ट कर रहे हो तुमें जो लगता है ऐसा कुछ भी नहीं था मिनू कहता है तुमारे एज बढ़ चुका है तुम उसे अपसेस्त है तो इसी वज़े से अपने माइंड में कोई भी लव स्टोरी पना ली है तुमने सिर्फ उसका फाइदा उठाया जब तुमें बुरा लगा तुसे छोड़ दिया जोनो कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा टाइम गुजरता गया तो हम एक दुसरे में सिर्फ फिजिकल प्लेजर ढूडने लग गए थे मैं उसका एडिक्टेट हो गया और वो भी एक दिन मिरान ने पुछा कि आप मुसे शादी करना चाहते हो जोनो कहता है हमें ऐसा सोसाइटी की वज़े से करना पड़ता है हमारे प्यार को कोई भी डेफिनेशन देने की ज़रूद नहीं है वो मिरान के साथ सिर्फ लिविन रिलेशनशिप में रहना चाता था उसे ये नहीं पता था मिरान पेगनन्ट है मिरान ने फिर भी इसे एक्सेप्ट कर लिया था हमेशा एक दूसरे में खोए रहते थे पाकी कोई भी चीज इन्हें करना अच्छा नहीं लगता था जैसे कि मैं पता है जून हुक उन दिनों नैटली क्रेट कर रहा था मिरान की वज़े से वो इस पर कॉंसिंडेट नहीं कर पाया उसका फ्रेस्टेशन बढ़ता जला जाता है मिरान को भी ये बात समझ में आ गए एक दिन जब एक साथ थे तो जून हुक सोया हुआ था नैटली से कहती है अब मैं तुम्हारी लाइफ से चली जाओंगी तुम्हें दस साल का वक दूंगी इसके बाद फिर से तुम्हारे पास आओंगी एक्शुल में जून हुक जगा हुआ था उसे प्रिटेंड करता है कि वो सोया हुआ है ये सब बाते सुनी वो उसने उसे रोका नहीं मिन्यू प्रेजेट में कहता है कितने पागल हो आज 10 साल कम्प्रीट होने वाले है तुम अभी भी उसका वेट कर रहे हो वो शायद तुम्हें भूल भी चुकी है जून्यू कहता है तुम मुझे क्यों पागल बोल रहे हो तुम भी तुम मिरान से वन साइड़ेट प्यार करते थे 10 साल बाद तुम भी यही हो मिन्वो फिर अपनी स्टोरी बताना स्टार्ट करता है जब मिरान और जून्यू का ब्रेकप हो गया तुम मिन्वो हमेशा मिरान के साथ ही होता था मिन्वो ने रियलाइस किया मिरान का ब्रेकप हो चुका है पर फिर भी वो पूरी तरीके से उसकी नहीं बनेगी वो बहुत सैड थी प्रेजन में जुन्यूग मिनू से कहता है तुम्हे क्या लगता है तुम उसे मुझसे जादा अच्छे से समझते हो मिनू कहता है वो मेरी अब वाइफ है इसे जुन्यूग सप्राइस्ट हो गया मिनू ने फिर अपनी स्टोरी कंटीनू की मिनू हमेशा से मिरान से बहुत प्यार करता था तो एक दिन मिरान उसके पास आई उसने पूछा क्या तुम उससे प्यार करते हो मिनू हा कहता है वो पुछती है क्या हमेशा करते रहोगे मिन्यों ने कहा मरने के बाद भी मिरान कहती है कि मैं अभी भी किसी और से प्यार करते हूँ क्या फिर भी तुम उसे प्यार कर सकते हो मिन्यों कहता है मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता इन दोनों ने फिर शादी कर ली प्रेजर में जुनियों कहता है मीरान के लिए मैंने 10 साल वेट किया हमेशा उसके लिए तडबता रहा और वो मज़े कर रही थे तुमारे साथ ते खुश थे वो उसे हिट करने लगता है कहता है नैटली मीरान नहीं है एसे एक लड़की के साथ में सोया था उसे का स्टैचू बना दिया है वो हर्ट है इसी वज़े से सब बाते कर रहा था उसने कहा जाओ और तुमारी वाइफ को बता दो कि मैं सब कुछ बाते वापस लेता हो उसके साथ बिता हुए टाइम को में रिक्रेट करता हो मिन्हो कहता है कि मैं उसे बता नहीं पाऊंगा क्योंकि उसकी डेथ हो चुकी है जुन हुक को ये सुनकर बहुत बुरा लगा अब हमें पता चलता है कि एक्चुल में हुआ क्या था जैसे कि हमें पता है कि मीरान जुन हुक की वज़े से प्रिगनन्ट थी तो उसने मिन्हु से शादी कर ली थी थोड़ा टाइम बीट कया फिर मीरान को पैदा चला कि उसे कैंसर है अब उसके पास च्वाइस थी एक तो बेबी जिन्दा रह सकता है या वो मेनु कहता है कि हम बेबी का अबाशन कर लेंगे तुम्हें जीना बहुत इंपोर्टन्ट है तुम फिर से पेगन रह सकती हो मीरान उसे मना करती है कहती है यह मेरा फर्स्ट बेबी है यह जुन हुक के पैर की निशानी थी तो उसे मिटाना नहीं चाहती थी मीरान की डिलेवरी तो सक्सेस्फुल हुई तो उसके बाद पुरा कैंसर उसके बॉड़ी में फेल चुका था मेनु हमेशा उसका खैल रखा करता एक दिन मीरान ने उसे सौरी कहा सब चीजों के लिए यह एक दूसरे को लास्ट टाइम आई लव यू कहता है मीरान अपने बेटी के साथ खेल रही थी तो भी उसकी डेथ हो गई प्रेजिन में जुन्हुक कहता है क्या तुम मुझे माफ कर सकते हो मीनु ने कहा मीरान तुमारा लास्ट तक वेट कर रही थी वो जब मरने वाली थी तो उसने जुन्हुक को लेटर लिखा था ये लेटर मीनु ने निकाल लिया ये कभी जुन्हुक के पास पहुची नहीं पाया यही लेटर वो दस साल बाद जुन्हुक को वापस करता है इस लेटर में मीरान ने लिखा हुआ है कि मैंने तुमसे जो promise किया था कि मैं तुमसे दस साल बाद मिलूंगी अब वो possible नहीं जुन्यू के सब पढ़कर बहुत रोता है उसने मिनू से का क्या मेरी बेटी को कभी मुझसे मिलाने के लिए लेकर आओगे मिनू इस पर कुछ भी नहीं बोलता और वहाँ से चला जाता है जुन्यू को मिरान की सब कुछ बाते याद आई नैटली ये मिरान की ब्यूटी कैप्चर करने का सिर्फ एक ट्राय था अपने आर्ट में तो सक्सिस्फुल हो गया पर उसने मिरान को हमेशा के लिए खो दिया अमबिशन और प्यार इन दोनों में चूस करने की एक दर्दना ट्रैजेडी ये मूवी बता कर जाती है जिससे आप प्यार करते हो कभी भी उसे जाने नहीं देना चाहिए बाकी चीज़े लाइफ में आती रहती है अगर वैसा नहीं किया तो बात में पच्टा ना पढ़ सकता है इसे के साथ आज के वीडियो हम खतम करते है और आपको वीडियो चलेगी तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी मूवी ज लेकर आते रहते हो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों दवने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये